गंदी, चरित्र भ्रष्ट करने वाली फिल्मों के द्वारा चरित्र बिगड़ता है। ये गंदे विज्ञापन, उपन्यास, चरित्र भ्रष्ट करने वाला साहित्य और संग बंद हो जाए तो रामराज्य ही आ जाए। आजकल के अश्लील चलचित्रों ने तो युवक युवतियों का ब्रह्मचर्य ही नष्ट कर दिया है। यदि ब्रह्मचर्य और संयम हो तो बीमारियां नहीं वत हो जाती हैं, डॉक्टरों के अधीन नहीं बनते। विद्यार्थी लगातार कई वर्ष अनुत्तीर्ण ही नहीं होते। ब्रह्मचर्य और संयम के अभाव में उनका बल, बुद्धि तेजहीन होने के कारण मस्तिष्क काम करने से थक जाता है। परिणाम यह होता है कि वे कई वर्ष लगातार परीक्षाओं में अनुत्तीर्ण होते रहते हैं और बार-बार उन्हीं कक्षाओं में उत्तीर्ण होने की कोशिश करते रहते हैं। गंदे सिनेमा ने तो सत्यानाश कर दिया है। देखो कि इस सिनेमा से कितने घर बर्बाद हो गए हैं। कैसे बुरे चित्र एवं वासनाओं से भरे गाने चित्त को खराब करते हैं। मन खराब तो शरीर खराब। शरीर को बीमारियां आकर घेर लेती हैं। पैसे भी दो और बीमारियां भी लो, ऐसे सिनेमा से क्या लाभ। आजकल केवल पैसे कमाने के लिए बुरी से बुरी फिल्म का निर्माण करके लोगों का जिंदगी खराब किया जा रहा है। एक बार विनोबा भावे को सिनेमा में ले गए। वहां बुरे चित्र दिखाने लगे तो विनोबा दरी बिछाकर सो गए। तुम भी ऐसी फिल्में न देखो। सिनेमा देखने से विचार, संकल्प खराब होते हैं। विद्यार्थियों को चाहिए कि वे अपने चरित्र पर ध्यान दें। धन गया तो कुछ नहीं गया, स्वास्थ्य गया तो कुछ कुछ गया, किंतु चरित्र गया तो सब कुछ गया। अतः चरित्र ही है जो मनुष्य को महान बना।